अस्सलाम वालेकुम बच्चों। चंद बच्चों की ख्वाहिश पर मैं पहला, दूसरा, तीसरा लेसन लेसन तो नहीं पढ़ रही हूँ, ज़रा समझा रही हूँ मैं, ज़रा समझिए अच्छी तरह से। और वो समझाने के लिए मैं ज़रा थोड़ा ड्राइंग का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये ड्राइंग की क्लास नहीं है, लेकिन बच्चों के का इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए, उनकी तवज्जो बढ़ाने के लिए और ज़रा शौक़ पैदा करने के लिए मैं ये उतार रही हूँ। देखिए, ये दूसरा लेसन है आम। दूसरा लेसन आम है। इस तरह देखिए, ये आम बनाएंगे। ये बड़ा एक सी बनाइए आप, बड़ा सी बनाइए, ऐसा सी, इंग्लिश का सी जो रहता ना, वो इंग्लिश का सी या पहली का फर्स्ट मून बनाइए। फिर नीचे और एक छोटा सी बनाइए आप, छोटा सी, ऐसा छोटा सी और एक बनाइए, छोटा सी, ये छोटा सी। फिर एक उल्टा सी फिर बनाइए, इधर मिला दीजिए, ऊपर एक डंडी बना दीजिए। और इसका जो शार्प पॉइंट है उसको ज़रा थोड़ा ब्लंट करिए, मोटा कर दीजिए। देखिए, ये आपका ताज़ा मोटा आम तैयार है। अब इसको अगर खूबसूरती को पत्ता लगाते हैं तो एक पत्ता भी लगा दीजिए। इसको ऐसा करिए, पत्ते के तरफ इसमें कालियाँ बना दीजिए। ये आपका आम हो गया। ठीक है, ये है ना येलो। हाँ, मैं ज़रा तेज़ी में कर रही हूँ। आपको पहला प्रेफरेंस आपको सिखाना पढ़ाना है, लेकिन आपका शौक़ बढ़ाने के लिए मैं ये बता उतार रही हूँ मैं, इसलिए इसमें टाइम नहीं लगाऊंगी अभी। ग्रीन का है जी, ग्रीन है ये, हो गया। चलो हाँ, अब ये तैयार बता, हाँ बंद करो। अब देखिए आम तैयार है। आम, आम में आवाज़ कितने आवाज़ें आ रही, गौर करिए। आम, आ, अलीफ की आवाज़ आ रहती है, एक अलीफ की आवाज़ आ रही, आ रही ना, एक अलीफ की आवाज़ आ रही, आ रही ना बच्चों? आम, एक मीम की आवाज़ आ रही है, एक मीम की आवाज़ आ रही। हाँ एक अलिफ की आ रही, एक मीम की आ रही। अलिफ की आवाज़ आ रही थी, ये ये मीम है। आ और मीम अम हो जाता, लेकिन इसे क्या है, आम, ऐसा खींच के बोलना है। इसलिए ये अलिफ पे क्या मत देंगे। मत देने से आवाज़ खींच के पढ़ते हैं, इसलिए मद डालेंगे। पहले ऐसा तिरकस करेंगे, फिर थोड़ा ऐसा तिरकस करके ऐसा, ये मद हो गया। अलिफ मद मीम आम, ये अलिफ मद मीम आम। हाँ, अब देखिए मद कैसा लिखेंगे, मद को बताती हूँ मैं। देखिए मद के लिए देखिए आप गौर करिए, आप मद के लिए पहले ऐसा तिरकस लाइन लेना, तिरकस लाइन लिए, फिर और तिरकस दूसरी लाइन, फिर ऐसी तिरकस लेके ऐसा लेना है। ये मद ऐसा ऐसा लेते मद, ये मद है। ऐसा या ऐसा, ये मद नहीं होता। अब देखिए ये लाइन क्या है, ऐसी आ रही है, तिरकस आ रही, ये जो है ये सीधी लाइन है, ये लाइन सीधी है, ये ऐसा है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये ऐसा करके यूं जाके यूं, ये सही है। मद, अलिफ मद, अलिफ मद, ये आ है आम। अब ये मीम कैसा लिखेंगे, गौर करिए ज़रा। मीम उर्दू का आठ, यानी नंबरिंग में वन टू थ्री, एक दो तीन जैसा रहता, उसमें आठ, उर्दू का आठ कैसा रहता, वो छोटा बनाइए ऐसा, ये छोटा आठ हो गया, आठ, फिर उसको ऐसा घुमा के ऐसा लिए, ये मीम उर्दू का छोटा आठ, अरे सॉरी भाई, उसको ऐसा घुमा के ऐसा लीजिए, ये मीम है। ये क्या है, मीम है। उर्दू का आठ, फिर उसको घुमा के आप ऐसा ऐसा लीजिए, मीम, उर्दू का आठ, देख रहे हैं ना बेटा, उर्दू का आठ ऐसा, फिर उसको ऐसा घुमा के ऐसा लीजिए, ये मीम है।
हाँ। ठीक है।
ये अलिफ मद है। ये मद कैसा रहेगा, ऐसा स्लाइंटिंग रहेगा, फिर दूसरी लाइन भी स्लाइंटिंग ऐसे आएंगी। अब देखिए ये जो लाइन है पेपर की, उससे ये करीब है हिस्सा, ये दूर है हिस्सा, फिर ऐसा आएगा। तो अगर आप ऐसा लिखेंगे, लिखते हैं बच्चे जल्दी में ऐसा लिखते, हाँ, या ऐसा लिख के ऐसा करके ऐसा लिखते, तो ये सब गलत होता है। ऐसा है सही, ऐसा है। हाँ, तो ये मीम हो गया। अब देखिए अब इसमें क्या है, कहाँ है बुक, किधर है? हम्म हम्म। अब देखिए बुक, अब आम, ये आम हो गया, दो है। दो को देखिए, दाल को कैसा करेंगे? हम्म, दाल को कैसा करेंगे देखिए, दाल और करिए, दाल। दाल को थोड़ा, बिल्कुल सीधा भी नहीं करेंगे, थोड़ा स्लाइंट करते हुए ऐसा गोल लेके ऐसा छोड़ेंगे, ऐसा ऐसा करते हुए ऐसा छोड़ेंगे, ऐसा करते हुए ऐसा छोड़ेंगे, ऐसा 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 कर, या ज़रा आगे निकालेंगे, ऐसा आगे निकालेंगे। ये दाल है, दाल। वाह वाह तो ये वाह है, ये वाह है। हाँ अब देखिए, अच्छा ये हाँ अब ये आम, पूरा आम लिखेंगे। ये अलीफ, ये मद, ये छोटा एट करके यूँ आम, अलीफ, मद, आम, अलीफ, मद, छोटा आम, आम हो गए। अब ये ये आम है, ये एक लफ्ज़ है, इसमें दो हर्फ है, एक अलीफ है, ये मीम है। अब उनको खुला करना है, अलग करना है तो कैसा करेंगे? ये अलीफ है, अलीफ है, ये मीम है, ऐसा करेंगे।